सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्लिक करें बेल आइकॉन को हमारे याने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब करें तक कि आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सकें चलिए देखते हैं कि मटन प्लाव बनाने के लिए हमें कौन सी चीजें जो हैं वो दरकार होंगी इसके लिए सक्रीम पर आप देख सकते हैं कि मैंने दो ग्लास पुराने चावल लिये हैं बासमती आप कोई भी पुराने या ने चावल ले सकते हैं दो ग्लास लिये हैं इसके बाद जो मैंने मटन है बकरे का गोश्ट वो पौना किलो है सासोग चास ग्राम एक लच्छेदार कटी हुई प्यास दर्मियानी सा इसकी एक टोमाटर अद्रक लसन का पेस्ट एक चमच वान फूर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर आदा चमच गरमसाला आदा चमच सुर्ख मिर्च पाउडर और नमक जो है वो हस्पे जाइका मैंने एक चमच लिया है चलिए अब सबसे पहले हम क्या करेंगे पलाओ के लिए यखनी बनाएंगे तो अब हम यखनी बनाते हैं यह देखें विए अब हम यखनी बनाने लगे यखनी बनाने के यह मैंने गोश्ट ले लिया है यह हमारा तीन पा जो है वो हमारा पकरे का गोश्ट है इसके साथ मैंने चोटी सी प्याज ली है एक चोटी सी प्याज और एक लस्टन की इस तरह से तोड़ी ले लिया है एक चमच हमने जीरा लिया है साबत और इसके साथ म हमने बादी खताई के पीसिज लिए हैं सॉंफ हमने एक चमच नमक, हस्बेजाइका मैंने आदा चमच लिया है और एक चमच जो है वो हमने साबत सुका धनिया लिया है चलिए अब हम इसकी यखनी बनाते हैं यखनी बनाने के लिए हमने क्या करना है मैंने कुकर ले लिए, कुकर के अंदर मैंने प्यास डाला और ये दो गलास जो है, हम इसके अंदर पानी शामिल करेंगे जीरा, दार चीनी और बादिय खताई, सौन, नमक, और साबत सुखा दिया इसके बाद लास पर हम गोश्ट आमिल करेंगे और इसको पकने के लिए रख लेंगे ये देखे जी, अब हमने सारा कुछ डाल लिया, अब मैं इसके अंदर बोश्ट आ रही हूँ अब हम इसका वेट बांद करेंगे और इसके पंदरा से बीस मिनट के लिए हम चूले पर पकने के लिए रख देंगे तो चलिए कुकर को चूले पर रखते हैं अब हमने इसको चूले पर रखती है जैसे ही तीन से चार सीटियां बोलेंगे दस या पंदा मिनट बाद हम उपर को खोलेंगे और फिर प्लाव को बनाने की त्यारी करेंगे अब हम इसको गोर्डन कलर तक जो है प्याब को भूणेंगे चलिए विए अब हम कुपकर खोलते हैं हमारी यखनी जो है वो अलमूस्स रेडी होगी है अब आप जिस इसको उपन करना है ध्यान से अपने करना है इसकी भाप नहीं यह देखे है जी हमारी यखनी बिलकुर रेडी है और बोटी भी हम चेक कर लेते हैं यह गली है यह नहीं गली अब दूस्री तरफ जो है वो हम प्याज ब्राउन करते हैं यह जो यखनी वाला गोष्ट है पहले हम जए आप प्यास ग्राउंग करते हैं और छावघड बनाती है प्यास हमारे गोल्डन ग्राउं हो चुके हैं अब मैं इसके अंदर अद्राक सम्ड करेंगी अब हम इसके अंदर दुरक लक्तन एड़ किया है साथ ही हम इसके अंदर जो है तो मातर सटकर के डालेंगे मातर अब हम क्या करेंगे जुस्ट एक मिनट के लिए हम इसको कवर करके रख देंगे ताकि जो टमाटा रग अच्छे से गल जाए जल जोगी एक मिनट हो चुक है मैंने यहां पर टमाटा रेट की हैं आप इसके साथ इसके अंदर हलवी दही भी इसमें एड़ कर सकते हैं आप टमाटा रच दही भी आड़ कर सकते हैं या टमाटा या दही आज़िए अब हमारे टमाटा रच बल जुके गोश्ट यपनी वाला हम इसके इंदर सामिश करेंगे अब हम इसके अंदर सारे मसाले अट करेंगे सुर्फ मिट पावडर खल्दी गर्मसाला पावडर नमाग और अब हम इसको अच्छे से स्ट्राई कर लेंगे अच्छा जी मैंने आपको स्टार्ट में नहीं बताया मैं इसके अंदर थोड़ी सी जो है वो इंबली भी शामिल करूंगी मैंने इंबली ले ली थी थोड़े से और इसको पानी के अंदर जो है विगोलिया विगोने के बाद हम इसके अंदर आप क्या करेंगे इंदी वाल यह खटे परसंद है अच्छा लगता है टेस्ट अगर आप इसमें नहीं डालना चाते तो आप ना डालें थोड़ा साम पानी डालेंगे एक से दो चमा थोड़ा सम इसमें पानी शामिल किया और इसको अब धांत के रख देंगे ताके इमली का जो पानी है वो इसमें अच्छ दोड़ दी है अजस एक से दो मिनिट हम इसको और मूनेंगे अब हमने इसको बहुटी है अब गोण तो अब जो मैंने ज़्द मैंने यक्णी निकाले हुई थी तो मैं इसके अंदर शामिल करूंगी इखनी के बाद मैं घ्लास और पानी इसके अंदर शामिल कर दिया आप ह जैसे इसमें उबाल आएगा हम इसके इंदर चाबल जो है शामिल कर देंगे और उसी वक्त जो है हम चेक करेंगे किया हम भी मसीड पानी समें एड़ करने की जरूरत है या नहीं जब तक चाबलों का पानी खुश्क हो रहा है हम तब तक पास जर्दा रंग बना लेते हैं इसके लिए मैंने ये येलो जर्दा रंग इस्तमाल किया है लाइन जूस कलर आप कोई भी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं जर्दा रंग और इसके साथ में थोड़ा सा एक से दो चम मैंने ये फूड कलर दूद में बनाया आप चाहे तो पानी में भी बना सकते हैं इस तरह जो अब हमारा फूड कलर रेडी हो गया अब लास पे जब दम आएगा तब हम इसके उपर चाबलों में एड कर दें ये देखें जी पानी में उपाला गया अब हम इसके अंदर जो ह को हैं अब हमने इसके नदर चावल डाल दी है अब मज़ीद हमें इसके अंदर पानी डाले के ज़रूरत नहीं चावल इसमें अच्छे से डिप हैं हमने क्या करना है जस्त इसको कवर करने है और जैसे ही पानी इसमें खुश्क होगा हम इसको दम पर लगाएंगे और साथ में जो है वो फूफ कलर अपना एड़ करेंगे बिसमिल्लाएक मारे यह देखिए उसमें पानी जो है वो अच्छे से खुश्क हो गया अब मैं क्या करूंगी एक साइड पर जो है मैं यह जर्दा रंग जो है वो एड़ कर दूँगी और बाकी इसको चाबलों में मैं मिक्स कर दूँगी चलिए अब हम इसको दम लगाते हैं मैंने इसको दो से तीन मिनिट के लिए दम पर लगा दिया और उसके बाद जब दम आजाएगा तो हम इसको डिश ओट करेंगे हमारे मटन प्लाव को दम आ चुक है अब हम इसको डिश ओट करने लगें यह देखें हमारे मटन प्लाव पकर बिलकुल तयार हो चुक है मैंने इसको डिश ओट कर लिया और जैसे कि आप सक्रीम पर देख सकते हैं यह बहुत ही यमी लग रहे हैं अब हम इसको खाकर आपको बताएंगे कि यह किस तरह के बने हैं इसके साथ ही आज की हमारी जो रैस्पी है वो कंप्लीट होती है इंशाला एक बार फिर नई रैस्पी के साथ आपकी खिब्मत में हाजिर होंगे लेकिन जाने से पहले आपने हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक करना है फ्रेंदल फैमिली के साथ शेयर करना जिनर मेरा चैनल सिस्क्राइब नी किया वो प्लीज प्लीज मेरा चैनल सिस्क्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें तब तक अपना आख्यार के थेंग्यूर लाफ्यू